नमस्कार, मैं Rajeev Sawhni, Sawhni Astrocosmic से आज बात करेंगे पास्ट लाइफ के ऊपर। बेसिकली पास्ट लाइफ क्या है, देखिए जिस प्रकार आप पूरे साल व्यापार करते हैं, नौकरी करते हैं, तो साल के एंड में यानी 31 मार्च के बाद अप्रैल में आप अपनी इनकम टैक्स की रिटर्न भरते हैं। इसी तरह हमारी कुंडली हमारे पूर्व जन्म के कर्मों के आधार पर हमको मिलती है। हमारे कुंडली में अच्छे ग्रह हमारे शुभ कर्मों का फल है, खराब ग्रह हमारे अशुभ कर्मों का फल है। यानी खराब ग्रह अगर आपकी कुंडली में है तो उसका मिसयूज आपने किया, जैसे मान लीजिए कोई कहे जी मेरा मरकरी खराब है, तो मरकरी कम्युनिकेशन का, वाणी का कारक है, तो पूर्व जन्म में आपने इन कर्मों को गलत किया था, तो इस जन्म में आपको सुधार करना है। कोई भी ग्रह ले लीजिए, खाम खा के चक्कर में ना पड़े, इधर उधर जाएंगे तो आप परेशान होंगे। सिंपल सी बात समझा रहा हूं। नंबर एक हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट <clears throat> जो मैं राहु केतु के कोर्स में पढ़ा रहा हूं, अभी चल रहा है वो कोर्स, कि आपको क्यों टॉरस लगन मिला इस जन्म में, उसका क्या मूल कारण है टॉरस लगन का। वो ये कारण है कि उसके बारहवें घर में मेष राशि आई, तो पूर्व जन्म में मंगल से संबंधित आपने गलत कर्म करे थे, इसलिए आपको टॉरस लगन इस जन्म में मिला। अर्थात पूर्व जन्म में आपने मंगल के जितने भी कारक तत्व हैं उसका मिसयूज किया, तो इस जन्म में क्या होगा, आपको या तो छोटा भाई नहीं मिलेगा, छोटा भाई होगा तो उसकी आयु नहीं होगी, प्रॉपर्टी से रिलेटेड आपको बहुत सारे डिस्प्यूट मैटर देखने को मिलेंगे इस जन्म में। तो ये एक दूसरा पॉइंट है पास्ट लाइफ के अंदर। तो आप अपने चार्ट के अंदर चेक करिए कौन से ग्रह कहां पर खराब है या वक्री हैं या अस्त हैं या अशुभ स्थान में बैठे हैं। तीसरा एक बड़ा सुंदर पॉइंट बताता हूं। लोग कहते हैं जी मेरा भाग्य साथ नहीं देता है, तो साथ नहीं देता है, आप अपना भाग्य खुद लिख लो। अगर साथ नहीं दे रहा, बड़ा आसान है। कैसे? नवम भाव हमारा भाग्य है, ठीक उसके सामने ऑपोजिट भाव थर्ड हाउस होता है। तो थर्ड हाउस आप अपने एफर्ट से अपना भाग्य बना सकते हैं। इसमें कम से कम तीन एफर्ट्स चाहिए हैं। पहला इफेक्ट जो होता है अपने पूर्व जन्म के कर्मों को नलिफाई करना है। दूसरा इफेक्ट हमारे प्रयत्न को बताएगा, और तीसरा एफर्ट हमारे को सक्सेस दिलाएगा। तो मिनिमम तीन एफर्ट अगर हम करेंगे स्वयं से तो हम अपना भाग्य स्वयं लिख सकते हैं और पुराने दोषों को नलिफाई कर सकते हैं। आप अपने चार्ट में लगा करके देखिए। Have a good day, thanks a lot.